दोस्तों, आज 26 जुलाई 2022 को सनोफी इंडिया लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में इस कंपनी के क्वार्टर टू या हाफ ईयरली रिजल्ट को अप्रूव और पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक सौ तिरानवे रुपये पर इक्विटी शेयर का one time special interim dividend भी डिक्लेयर कर दिया है। तो दोस्तों, आपको आपके हर शेयर पर एक सौ तिरानवे रुपये का डिविडेंड मिलने वाला है। कंपनी ने इस डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट 8 अगस्त 2022 को फिक्स की है और कंपनी ने यह भी बताया है कि कंपनी इस डिविडेंड को 22 अगस्त 2022 या उसके बाद आपके अकाउंट में क्रेडिट करेगी। ये इस कंपनी के क्वार्टर टू का फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर मिलियन में बताए गए हैं। इस कंपनी का फाइनेंशियल ईयर 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर का होता है, इसीलिए ये क्वार्टर इस कंपनी का सेकंड क्वार्टर है। क्वार्टर टू में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन छः सौ निन्यानवे करोड़ तीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 707 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये सात सौ नवासी करोड़ दस लाख था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 11.38% की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 1.09% कम हुआ है। क्वार्टर टू में टोटल इनकम 715 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 731 करोड़ 40 लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये 806 करोड़ 20 लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 11.3% की कमी हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 2.24% गिरा है। Q2 में profit before tax and before exceptional item एक सौ पैंसठ करोड़ अस्सी लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 207 करोड़ 60 लाख था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये 242 करोड़ 60 लाख था। तो profit before tax and before exceptional item में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 31.6% की कमी हुई है और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 20.13% गिरा है। Q2 में profit after tax and net profit 120 crore 40 lakh है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 238 करोड़ 40 लाख था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये 178 करोड़ 30 लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 32.47% की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो पैट लगभग 50% गिरा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इतनी गिरावट की वजह 118 करोड़ का पिछले क्वार्टर का एक्सेप्शनल गेन है। Q2 में अर्निंग पर शेयर बावन रुपये अट्ठाईस पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ तीन रुपये इक्यावन पैसे था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये सतहत्तर रुपये बयालीस पैसे था। तो अर्निंग पर शेयर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 32.47% की कमी हुई है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये लगभग 50% गिरा है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation, PAT, EPS, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।